हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल एक्जाम दोज में मैं प्राविन कुमार आपका स्वागत करता हूं सबसे पहले आप सभी को नए साल की हार्दिक सुपकामने तो हम भारती सम्मिदान पढ़ रहे थे हमने इसमें भागतीन तक पढ़ चुके थे अभी हम भागचार जो इसका पार्ट फोर है भारती सम्मिदान का DPSP Directive Principles of State Policy राज्य के नीती के निर्देशक्त तो हुआ क्या था जब भारती सम्मिदान बना था तो उस समय पे संसाधनों की कमी थी कुछ चीजें परियाब संसाधन नहीं थे तो उस टैम पे कुछ चीज़ें के प्रवर्तन कर पाने की वएज से उनको भारती सम्मिदान के भागचार में डाला गया और कहा गया कि जैसे जैसे बारत के पास परियाप संसाधन होंगे तो राज्य जो है इनको लागू करने की कोसिस करेगा हलांके भागचार जो है इनको हम कोट में ये नहीं बोल सकते हैं कि हमारा अधिकार हमें मिलनी रहें इनके खिलाफ हम कोट में नहीं जा सकते हैं लेकिन राजजी के लिए बताया गया था कि आपको जैसे जैसे संसादान होंगे आप इनको लागू करेंगे तो ये निया एला में बाद योग नहीं है तो बात करते हैं बाग चार में DPSP तो अनुच्छे 36 से लेके अनुच्छे देख्यामस तक बारती संब्यदान के अनुच्छे 36 से लेके अनुच्छे देख्यामन तक ये DPSP आते हैं बात करते हैं अनुच्छे 36 की तो अगर अनुच्छे 36 की बात की जाए तो ये उग DPSP हैं ये Ireland के संभिधान से लिए गए थे, सबसे पहले ये जो DPSP हैं, ये Ireland के संभिधान से लिए गए थे, तो बात की जाए अनुच्छे 36, तो इसमें राज्य की परिवाशा दी गई है, अनुच्छे 36 में बताया गया है, कि राज्य क्या है, तो यहाँ पे ये वही राज्य है, ज अनुच्छे 37 की बात की जाए, तो अनुच्छे 37 में बताया गया है, DPSP, DPSP जो है, Directive Principles of State Policy, ये वाद योग्य नहीं है, अथार्थ ऐसा नहीं है, कि इनको लागू करने के लिए, आप मतलब, ये आपका मौलिक अधिकार नहीं है, आप इनके लिए कोर्ट में नहीं जा स DPSP को लागू करे, जैसे जैसे resources की availability होगी, इनको लागू करे, तो अनुच्छे 37 में बताया है, कि DPSP जो है, वाद योग्य नहीं है, लेकिन ये क्या है, सासन के लिए मूल भूत है, बेसिक बाते हैं ये कुछ, एक अच्छे सासन के लिए, अनुच्छे 38 की बात की जाए, तो अनुच्छे 36 में बताया गया है, राज्य, लोग कल्यान की अविवरद्धी के लिए, सामाजिक व्यवस्था बनाएंगा, अथार्थ बात की जाए, तो यहां कल्यान कारी राज्य की बात की गयी है, कि जो राज्य है, वो सामाजिक, आर्थिक, इन से भी और सामाजिक, का अर्थिक और राजनेतिक निया है, सबी को समान प्रोवाइड कराएगा, तो अनुच्छ अर्थीज जो है, डीपीएसपी का, ये कल्यानकारी राज्य की बात करता है, जो भाग चाहरे है, डीपीएसपी जो है, ये अलग-अलग प्रकार के हैं, कुछ गांधिवाधी सिद् जिसमें ये कल्यानकारी राज्य की बात करता है, अनुच्छ अर्थीज बात की जाएं अनुच्छ अर्थीज की, तो अनुच्छ अर्थीज के नियुक्छ नियुक तक त्तव है, मतलब कुछ elements हैं, जो राज्य को अपने एक अच्छे सासन के लिए देखने पडेंगे, तो आधारवूत है लेकिन वादयोग नहीं है तो सबसे पहले राज्या आ गया उसके बाद यह वादयोग यह नहीं है तो राज्या का रही है कल्यानकारी राज्य सबसे पहले राज्य, फिर वादयंकरी राज्य बनाएंगे, अब कलियान कारी राज्य बन गया, तो भही आए प्रिस्त्रियों को जीवका के साधन प्रवाइड कराएगा कौन राज्य, on the basis of resources, तो A, अगर A की बात की जाए, याद करने के लिए, A for adequate, adequate मतलब परियाप्त संसाधन, तो 39A, याद कर सकते हो, A से adequate, तो 39A में adequate, परियाप्त संसाधन प्रवाइड कराएगा, B, BFOR भातिक, A for adequate, B for بhautic, तो 39B में दिया गया है, भातिक संसाधनों का समानता पूर्वक वित्रण, राज्य जोए, भातिक संसाधनों का समानता पूर्वक वित्रण करेगा, A4 adequate पर्याप संसाधन B4 भौतिक संसाधनों का समानता पूर्व वित्रण C4 संपत्ती ऐसे याद रख सकते हो C4 संपत्ती तो इसमें बताया गया है 39C में कि संपत्तियों का जो है ऐसा मतलब संकेद्रण नहीं होगा अहितकारी संकेद्रण नहीं होगा मतलब वैसा नहीं है कि पूजी एक ही जगह जमा कर ली जाए या फिर उत्पादन हो गया और उत्पादन जो है बिक नहीं रहा है तो इस तरह से कोई भी चीज अनूटलाज ना रहे अहितकारी संकेद्रण नहो C4 संपत्ती D, D से याद रख से है D4 Difference मतलब No Difference की बात करता है कि समान कार रहे के लिए समान वेतन की बात करता है मतलब जो भी आप कार रहे कर रहे हो चाहे स्त्री हो या पुरस हो जो समान कार रहे हो उसके लिए समान वेतन की बात करता है इसका मतलब D4 No Difference ऐसे याद रख सकते हो तो 3090 समान कारे के लिए समान बेतन E, E for Empower याद रखने के लिए E for Empower तो इसमें बताया गया है कि जो इस्त्री हैं, बुडे हैं और जो बच्चे हैं उनके ससकती करण की बात करता है इस्त्री, बुडे, बच्चे इनके ससकती करण की बात करता है E4 Empowerment से याद रख सकते हो तो इसमें क्या बताया गया है कि राज जो है ऐसी चीजें करेगा जिन से कि इस्तरी बच्चे बुढ़े हैं इन सब को एक उज्जल ववे से बना सके है इनका और इनका क्या किया जा सके ससक्ती करना किया जा सके उसके बाद बात करतें F4 की F F से गरेमामय और स्वतनतता पुलबक विकास F4 Free Development F से याद रख से तो Free Development तो बच्चों का क्या है गरेमामय विकास होना चाहिए ऐसा नहीं है कि इस तरह से प्राबधन कर दिये जाए कि बच्चों को कुछ ऐसे कार्या में जाना पड़े जो उनके लिए खानिका रखाऊ तो इनके लिए क्या करेगा Free सिच्छा और ऐसा Free बात आवन प्रोवाइड कराएगा राज जो है कि बच्चों का गरेमामय विकास हो सके तो याद रखना बहुत आसान है बात की जाए 39 में ये राज जो के कुछ नीती के अनुशनानिया तत्तो थे अब बात की जाए 39 का का तो इसमें बोलता है निशल्क बिदिक सहे था तो राज जो क्या है उसकी नीती ऐसी होनी चाहिए कि कोई भी बंदा है मालो एक अमीर है और एक गरीव है तो ऐसा ना हो कि पैसे की बैसे किसी को नियाय ना मिले आर्थिक इस्तिती की बैसे किसी को नियाय ना मिले तो इसमें बताया गया था 39 के का में बताया गया निशल्क बिदिक सहेता प्रोवाइड कराएगा राज जो कुछ ऐसी चीजें लागू करेगा जिन से के, सिर्फ जिसके पास समपत्ती नहीं है, धन नहीं है, पैसानी आर्थिक रूप से जो कमजोर है, तो उसको नियाय ना मिल पाए, ऐसा ना होना चाहिए, तो इसके लिए कुछ बेवस्ताइएं भी की गई है, जैसे नालसा, एक नालसा है, नालसा की स्तापना की जग एक साल साय, और एक डाल साय, एक डिस्टिक लेवल पर की गए है, तो अनुछे 39 का बताता है, निशल्क विदिख साहे था, बात करें, अनुछे 40 की, अनुछे 40 में बता। ए ग्राम पंचायतों का संगढ़ हन, तो यह गांदीवादी भी है कुछ, तो ग्राम पंचायतों का स तो भया अनुछे चालीज में बताया क्या था कि ग्राम पंचायतों के संगठन पर जोड़ दिया जाना चाहिए, जो ग्राम पंचायते हैं, उनको इस तरह से बनाना चाहिए, मतलब स्वायत टिकाई बनाना चाहिए, एक तरह से इंडिपेंटेंट टिकाई के रूप में इनक संगठन की बात करता है अनुच्छे 40 बात करें अनुच्छे 40 की 40 के बाद 41 अब ग्रामपज चाहताओं का संगठन तो हो गया अब बात करते हैं कुछ दसाओं में काम, सिच्छा और लोक साहता पाने का अधिकार बोला भाईया राज्य जो है कुछ ऐसे भी प्रवंद करेगा राज्य कुछ ऐसे प्रवंद करेगा जिनसे कि क्या किया जा सके बंदों को काम दिया जा सके वहां के लोगों को काम दिया जा सके सिच्छा दी जा सके और लोक साहता भी दी जा सके जैसे आपने देखा होगा यह जो चलता है, मन रहेगा वगरा है तो कुछ लोगों को उनको काम प्रोवाइड कराने की राजे के लिए उसको अपना राजे को जो अपने नीदी निदेश करते हैं उन्हें में लागू करना पड़ेगा, अगर बात की जाए अनुच्छ द्वियालीस की तो अनुच्छ द्वियालीस की, क्योंकि अब काम मिल गया अनुच्छ द्वियालीस में आपको काम मिल गया अनुच्छ द्वियालीस में काम मिल गया तो यह काम मिल गया, आप काम करने जा रहे हो ना उस इस तलप पर कुछ चीज़ें भी दो हो नहीं चाहिए, कुछ सुवेदाइं भी दो हो नहीं चाहिए, अब महला हैं विचारी, 41 में आपने काम दे दिया, और कार इस तलप गए, उनके लिए जो व्यवस्ता है वो ठीक जंग से नहीं है, तो अनुच्छेद 42 कहता है, कार इस तलपर उचित प्रावदान की बात करता है, अब बात कर लिए अनुच्छे 43 की, तो अनुच्छे 43 की याद करने का सिंपल दरीका काम मिला, काम के लिए फिर बेवस्ता, और उसके बाद भईया काम दे दिया, लेकिन काम दे रहे हो तो उसको इतना पैसा दो, कि उसकी घ घर रोजी रोटी चल सके, वो खाना पीना खा सके, तो अनुच्छ 43 की यादा है कि करमकारों, वरकरों को क्या है, निर्वायोग्य मजदूरी दी जानी चाहिए, इतने वेज़िस होने चाहिए उनके, जिससे कि उनका घर का खर्च चल सके, इस प्रकार से उनकी ववश्ता लाजे को करनी चाहिए, अब बात क्या है, अब निर्वायोग्य मजदूरी मिल गई, तो मजदूरों के लिए क्या है, 43A में, 43A में क्या बताया गया, कि मजदूर तो मिल गई, लेकिन भीया मैनेजमेंट में जब तक आप मजदूरों की भागेदारी नहीं दो गए, तो आ स्वेदारी हो गई, भागीदारी हो गई इनकी, तो इनकी अबाज उठाने वाला भी तो कोई चाहिए, जो मजदूरों की अबाज उठा सके, तो इन्होंने कहा, कि 43B में, कि वही है, सहकारी समिती हैं, उनका गठन होना चाहिए, कॉपरेटिव सुसाइटी इसका, 96 समय इन सहकारी समितियों का गठन होना चाहिए, तो यहां तक पढ़ते पढ़ते याद हो गया होगा, जिस तरह से बता रहा हूँ, अनुछेद 44 की बात की जाए, तो अनुछेद 44 कहता है, चार और चार, इससे याद रख सकते हो, बरावर, मतलब क्या है, समान सिविल नागरिक सहि लागू करनी पढ़ेगी, सब को एक नजर से देखना पढ़ेगा, अब बात की जाए, अनुछेद 45, अनुछेद 45, तो चार और पांच, नो, याद रख सकते हो, चार और पांच, नो, नो, फोर नवजात, तो नवजात सिस्मों के लिए बात की गई थी, कि जो 6 साल तक के बच्चे हैं, जो 6 साल तक के बच्चे हैं, उनके लिए प्रारंबिक देखवाल, और उनके लिए छोटी-मोटी जो प्रारंबिक सिच्छा होती है, उसकी राजे को विवस्ता करनी चाहिए, अनुछेद 45 में क्या का गया, चार और पांच, नो, नवजात सिस्मों के लिए देखवाल, क्योंकि जो राज्य के नीती निद्रसक्त्त्त थे, तो इनमें एक कल्यार कारी राज्यों की बात की गई थी, कि राज्यों को कैसा होना चाहिए, क्योंकि जब सम्मेधान बना था, रिसोर्से अबलेवल नहीं थे, तो उनको क्या किया गया, इनमें डाल दिया तो अनुच्य 45, 45, 99 बच्चों के लिए प्रारंबिक देखवाल, अब बात करें, अनुच्य 46, 46 और 6 से छूटा हुआ, छूटा हुआ पर कौन सा है, जो हमारे देश का, SC, ST हैं, अनुच्य जातियां हैं, जन जातियां हैं, और क्या हैं, अन्य दुर्बल बर गएं, तो इन अनुच्य 46, 6 से छूटा हुआ, SC, ST हैं, अन्य दुर्बल बरगां के लिए, बिसे सुपबंद की बात करता है, अनुच्य 47, 47 और सासे संपोशन, तो अनुच्य 47 बात करता है, संपोशन की, तो मतलब इसमें बताया गया, कि जितने भी राज्य हैं, अपने राज्य की विव अनुच्य 47 में बताया गया, संपोशन के, परियाप साधन के कदम, उठाने की बात कही गई, तो यहां से याद रख सकते हो, कुछ स्टेट्स हैं, आपको पता है, जैसे लिक्षर को बैं कर रखा है, भी हार हुआ जैसे, तो यह अनुच्य 47 के तहती उनके क्या है, नीती न पत्तों के आदार पर उन्होंने बैं किया है, तो सराब बंदीस में आ जाती है, अनुच्य 47 में, आप पूछा गया यह प्रिशन एक बार, बात की जाए, अनुच्य 48 की, तो भईया क्या है, 48, 48 में क्या है, 4 और 8, चार और 8, तो इससे याद रख से तो 4 से 4 से याद रख स देते हो, तो चारे की बात करेंगे, तो क्या है, क्रशी और पशुपालन, तो अनुच्य 48 में बताया गया है, क्रशी और पशुपालन का संगठन, तो राज्य क्या है, जो क्रशी और पशुपालन के संगठन की बात करेगा, साथ में क्या है, जो गाय है, बच्छे हैं, इन उनको उनका वद ना किया जाना चाहिए तो करशी पशुपालन के संगठन की बात अनुच्छ不好 करता ए अब पशुपालन तो हो गया अब यह पशु पालन कर लिया अब इन के लिए खाने के लिए चीज़े होंगी और क्या है बन वगएरां से चीज़ें आती है तो 48 का 48 में का में बताता है बन ववन्य जीवों का सन रक्षन बात किया जाएं 49 में राश्ट्यय महत्तो के जो इसमारक है जो भी इसमारक हैं जो भी monuments है yön जो विराशत हैं हमारी, जैसे कोई चीज़ों को विराशत गोसित कर दिया जाता है, राश्ट्रिय विराशत, तो उनका क्या है, सनलक्षन करना है राज्य को, ये राज्य की नीती होगी, कि जो भी हमारे राश्ट्रिय महत्तो की चीज़े हैं, उनका क्या करेगा, सनरक्षन करेगा, उनको बचाएगा विश्व की धरोहरों को अनुछिद 50 की बात की जाए 50-50 50-50 मतलब कार्य पालका का नियाय पालका से प्रथक करन तो क्या है अब पताया हमें, नियाय पालका जो विदान बनाएगा अगर वही विदान को लागू भी करवाए तो क्या है इन दोनों में जो है coordination नहीं हो पाएगा इसलिए बताया क्या गया कि जो कारेपालिका है जो विदायका का काम कर रही है जो कारेपालिका कर रही है executive है तो वो नियाएपालिका से अलग होनी चाहिए । दोनों का प्रतक करण होना चाहिए नई तो नियाएदेने में जो है उचित तरीके से नियाएद नहीं मिल पाएगा इसलिए क्या जो क्या है 50-50 नियाएपालिका से कारेपालिका का प्रतक करण होने चाहिए बात की जाए last Anachet 51 तो Anachet 51 बोलता है अंतरराश्ट्रेसांती वह सुरक्षा की बात करता है तो राज्य क्या है राज्य का यह नीती होनी चाहिए कि वह जो अंतरराश्ट्रेसांती और सुरक्षा को बनाये रखे तो इसमें दो तीन प्राफदान हैं ईसे आपने देखा हुआ हमेशा देखते हैं भारत पाकिस्तान का योध्दु हुआ, तो बोलते हैं यह बातों को बातों के मादयम से लिघाना चाहिए. मद्यस्तता से बातों को सुल जाना चाहिए तो अनुछे क्यामन में यही दिया गया है कि अंतराश्ट्री जो भी संधी होती है ट्रीटी होती है उनका पालन करना चाहिए राज्यको साथ में जो भी विबाद है उनको बातों के माद्यम से सुल जाना चाहिए तो ये भाग चार DPSP थे, इनको आयरेंड के समिधान से लिया गया था, तो हलांकि जो DPSP थे पहले, ये जो थे, ये मौले का दिकारों से ज़्यादा प्रभावी माने गए थे इनको, लेकिन बाद में क्या किया गया, इनको जो बाद का टाइम आया, उसमें क्या हुआ, ये दोनों एक दूसरे से पूरक हो गए, तो प्रशन पूछा जाता है, कि अगर नीती निजर सकता तो और मौले का दिकारों में, कौन जाधा वरियता दी जाती है, किसको प्रिफरेंस दी जाती है, तो पहले के मामले में देखा जाए, तो DPSP को प्रिफरेंस दी जाती थी, ल आप इनको कोट में नहीं जा सकते हो अनुच्छे दर्थीस में बात की जाए तो DPSP हो गया इसके बाद कल्यानकारी राज्य की बात करता अनुच्छे दर्थीस जब कल्यानकारी राज्य हो गया तो राज्य को कैसे कल्यानकारी होना चाहिए 49 में उसके कुछ तत्तो बता दिये तत्तो में A, A for adequate पर्याप संसादन B, B for भौतिक संसादनों का समानता पूरवर वित्रण C for संपत्ती D for no difference E for empower F for free development 39 का निशलक विदिक सायता नालसा डालसा और सालसा की स्थावना 40 की बात की जाए Grám पंचायतों का संघठन 41 कुछ दसाओं में कारे करने का अधिकार जब कारे करने की छूट दे दी तो भाया कारेस्तल पे व्यवस्ता करेगा अनुच्छे 42 अब कारेस्तल पे व्यवस्ता हो गई तो भाया काम कारने का इतना पैसा दो के उनकी रोज़ रोटी चल जाए तो निर्वायोग्य मजदूरी 43 में आ जाता है तो मजदूरों का प्रबंदन में मैनेजमेंट में बागी दारी बागी दारी होगी तो फिर 43-वी में सहकारी समीतियां आ जाएंगी उसके बाद 44-44 समाननागरिक सहिता बात की जाए 45 चार और पांच नो नवजा सिसू बाले अवस्था की देख रेख चाफ और चालीस छूटा हुआ जो छूटा हुआ वर गये हमारा उसके लिए बिसे सुब बंद सासे संपोशन सासे से सेटालीस पोशाहार जो है इस तर वो बढ़ाना चाहिए और सराब बंदी या ड्रक्स वगेर है उनका देख रेख आसे 48 चार और आठ चारा क्रशीवा पसुपालन का संगठन गौँ हत्या बंद हो जानी चाहिए दो धारू पसुपालन का भी ध्यान रखा जाना चाहिए उसके बाद 48 का बनव बन्य जीवों का संगठन बात की जाए 49 की तो राश्टी महत्यू के जितने भी समार्क है उनका संगठन अनुच्छेद 50 फिप्टी फिप्टी नियाए पालका से कारेपालका का प्रथक करन और अनुच्छेद 51 जो लास्ट है अंतर राश्टी है सान् सुरक्षा तो हमने भाग 4 के DPS पी पढ़े इसके बाद कल कल के वीडियो में अनुच्छेद 51 का भाग 4 ए देखेंगे उसके बाद हम प्रेशिडेंट संग में चले जाएंगे एन संग की और राज्य की वबस्ताओं को देखेंगे उमीद करता हूँ आपको ये वीडियो अ लाग आओ तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और सेयर करें थैंक यू सो मच